दोस्तों, भारत का पौराणिक नगर ayodhya आज अपना गौरव एक बार फिर पा रहा है। सरयू नदी के किनारे बसा ayodhya यूं तो सदियों से भारत के धार्मिक और पौराणिक परंपरा का केंद्र बना रहा, मगर आज इसका उदय भारत के एक वैश्विक शहर के रूप में हो रहा है। एक समय प्रभु श्री राम के पूर्वज विवस्वान द्वारा बसाई गई ये नगरी आज तेजी से अपनी सीमाएं फैला रही है। टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी एक रिपोर्ट ये बताती है कि जब सैटेलाइट से खींची गई तस्वीरों में आज से 10 साल पुराने और आज के ayodhya की तुलना किया गया तो ये पाया गया कि ayodhya और उसके आसपास के क्षेत्रों में डेवलपमेंट और ग्रोथ बेमिसाल है। और भारत का एक छोटा सा कस्बा समझा जाने वाला ayodhya आज एक वर्ल्ड क्लास सुविधाओं से लैस वैश्विक पर्यटक का आकर्षण बन रहा है। खासतौर पर 2017 के बाद से ayodhya इतनी तेजी से डेवलप हो रहा है कि इसके इस ग्रोथ को देखते हुए कहा जाने लगा है कि आने वाले समय में ayodhya न केवल एक ग्लोबल सिटी के रूप में उभर सकता है, बल्कि वो वेटिकन सिटी और मक्का की तरह एक वैश्विक आध्यात्मिक केंद्र की तरह ख्याति प्राप्त कर सकता है। यही कारण है कि हालिया रिपोर्ट बताती है कि ayodhya में दुनिया भर से निवेश की बाढ़ आई हुई है। चलिए आज हम अपने इस वीडियो में ayodhya शहर की इसी बेमिसाल ग्रोथ को समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज की हमारी ये चर्चा शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि ये टॉपिक आपके UPSC मेंस जीएस पेपर 3 के भारतीय अर्थव्यवस्था से रिलेटेड सेक्शन के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। Ayodhya, the global city of India. दोस्तों, ayodhya के इस विकास में एक बहुत बड़ा हाथ संघ और राज्य सरकार का है, जो मिलकर फिलहाल ayodhya और इसके आसपास के क्षेत्र में राजमार्ग, सड़कें, बुनियादी ढांचा, ग्रीनफील्ड टाउनशिप, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अंतर्राष्ट्रीय आध्यात्मिक केंद्र जैसे 32,000 करोड़ रुपए की 264 विकासात्मक परियोजनाएं चला रही हैं। इतना ही नहीं, जिस गति से ayodhya में प्रभु श्री राम का मंदिर बन रहा है, उसी तेजी से ayodhya में ढांचागत विकास भी हो रहा है। यहाँ श्रद्धालुओं को ayodhya के हर हिस्से से श्री ram mandir तक पहुंचने के लिए तीन-तीन रास्ते बनाए जा रहे हैं। इनमें पहला नया घाट को सुग्रीव किले से होते हुए ram mandir से जोड़ने वाला 5.77 किलोमीटर लंबा श्री राम जन्मभूमि पथ, दूसरा मुख्य सड़क को हनुमानगढ़ी होते हुए मंदिर से जोड़ने वाला 850 मीटर लंबा भक्ति पथ और तीसरा सादतगंज को राम जन्मभूमि से जोड़ने वाला 12.9 किलोमीटर लंबा रामपथ शामिल हैं। ये सभी रास्ते अभी कुछ समय पहले तक संकरी गलियों से ज्यादा कुछ नहीं थे।
और यहाँ वहाँ खुली नालियाँ और अतिक्रमण दिखना यहाँ एक आम बात थी। वहीं इस परियोजना के लिए यहाँ के लोगों ने मुआवजे के बदले अपनी दुकान और घरों तक का एक हिस्सा सरकार को सौंप दिया, जिससे ये चौड़े रास्ते बनाए जा सके हैं। यही नहीं, यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं के लिए इस एरिया में पांच पांच मल्टी लेवल पार्किंग भी बनवाई जा रही है, जबकि राज्य पर्यटन विभाग ने ayodhya और इसके आसपास के सैंतीस धार्मिक स्थलों को सिलेक्ट करके उनमें कायाकल्प का काम शुरू कर दिया है। यहाँ तकरीबन सत्तर करोड़ रुपए के खर्च पर ayodhya के जानकी घाट, बड़ा स्थान, दशरथ भवन मंदिर, मंगल भवन, अक्षरी मंदिर, राम कचहरी मंदिर, सियाराम किला, दिगंबर अखाड़ा, तुलसी चौराहा मंदिर, भरत किला मंदिर, हनुमान मंदिर, काले राम मंदिर, नेपाली मंदिर, चित्रगुप्त मंदिर आदि को सजाया और संवारा जा रहा है। इसी तरह देश के हर कोने से ayodhya को जोड़ने के लिए ayodhya की कनेक्टिविटी को दुरुस्त किया जा रहा है। यहां तक कि ayodhya के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के विकास के पहले चरण में हवाई अड्डे के टर्मिनल की इमारत ही आठ हज़ार स्क्वायर मीटर के क्षेत्र में बन रही है। इस पूरे प्रोजेक्ट की शुरुआत अप्रैल दो हज़ार बाईस में तब हुई जब यूपी सरकार ने भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ लीज साइन करके तीन सौ अठारह एकड़ जमीन ट्रांसफर किया, जिसके बाद यहां पर छोटे विमान और फ्लाइंग क्लब के लिए पंद्रह सौ मीटर लंबी और तीस मीटर चौड़ी हवाई पट्टी पर चौबीस विमानों को एकोमोडेट करने की कैपेसिटी रखने वाला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थापित करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसी तरह लखनऊ गोरखपुर राजमार्ग के भीड़भाड़ को टैकल करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण पैंसठ किलोमीटर लंबी आउटर रिंग रोड भी बना रहा है। पच्चीस सौ करोड़ की लागत से बन रहे इस फोर लेन रिंग रोड को गोंडा बस्ती से होते हुए ayodhya से जोड़ा जाएगा। यही नहीं, ayodhya रेलवे स्टेशन में भी पहले चरण में तीन नए प्लेटफॉर्म बनाए जा रहे हैं, जबकि आने वाले चरणों में इसका और विस्तार होगा। मगर इसका मतलब ये नहीं कि ये सारी तैयारियां केवल जनवरी दो हज़ार चौबीस में श्री राम मंदिर के उद्घाटन भर के लिए है, बल्कि ये उस चेन रिएक्शन की शुरुआत मात्र है जो आने वाले समय में ayodhya को वैश्विक शहर की तरह डेवलप करने जा रही है। यही कारण है कि आज हर कोई ayodhya में अपने लिए जगह तलाश रहा है। दोस्तों, राम मंदिर निर्माण के चलते ayodhya के बढ़ते पर्यटक आकर्षण को तो आप समझ ही गए हैं। प्रशासन का ये मानना है कि एक बार श्री राम मंदिर में दर्शन शुरू हुए तो यहाँ नियमित औसतन हर दिन दो लाख से ऊपर श्रद्धालु आएंगे, जबकि विशेष महत्व वाले दिनों में ये आंकड़ा पांच लाख से भी ज्यादा हो सकता है। मगर ये ayodhya के इस पर्यटक आकर्षण का आफ्टर इफेक्ट ही है कि पिछले कुछ सालों से ayodhya में जमीन खरीदने की होड़ चलती दिख रही है, जहां हालिया रिपोर्ट बताती है कि ayodhya में रियल एस्टेट और निवेश संबंधी क्वेरीज के मामले में गोवा और हिमाचल प्रदेश जैसे भारत के मौजूदा पर्यटन केंद्रों को भी पीछे छोड़ दिया गया है। ayodhya के रियल एस्टेट एजेंट्स ये बताते हैं कि राम जन्मभूमि को लेकर आए सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले के पहले ayodhya के विवादित ढांचे की वजह से उत्तर प्रदेश के राजनेता भी यहाँ आने से बचते थे। ऐसे में ayodhya का वो विकास कभी नहीं हो पाया जिसका वो हकदार था। मगर बीते कुछ सालों में तेजी से बदलते हालातों के बीच आंकड़े बताते हैं कि नवंबर 2023 में राजस्व प्राप्तियों के मामले में उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में ayodhya शीर्ष पर है। इसका एक प्रमुख कारण ayodhya में होने वाले बड़े पैमाने पर भूमि रजिस्ट्रेशन हैं। राज्य स्टाम्प और पंजीकरण विभाग के आंकड़े बताते हैं कि अप्रैल 2023 से नवंबर 2023 के बीच यानी केवल आठ महीने में ही ayodhya में जमीन की 29,325 बैनामा रजिस्टर की गई, जिनमें से 70 से 80 परसेंट केवल निवेश के पर्पज से हुई थी। जबकि अगर 2017-18 की बात करें तो इस पूरे साल में ayodhya में केवल पाँच हजार नौ सौ बासठ भूमि लेन देन रजिस्टर किए गए थे। ayodhya की इस बढ़ी हुई जमीन की मांग के बीच यहां जमीन की कीमतें भी इतनी तेजी से बढ़ रही हैं कि उसे देखकर हर कोई हैरान है। ayodhya की जमीन यहां सोने के भाव पर बिक रही है। द हिंदू की एक रिपोर्ट के अनुसार निर्माणाधीन ram mandir के आसपास के तीन किलोमीटर के दायरे के बाहर जमीन के रेट तीन हजार से पंद्रह हजार रुपए प्रति वर्ग फीट तक हैं, जबकि ram mandir के तीन किलोमीटर के दायरे में जमीन तो छोड़िए, उस मिट्टी की धूल भी सोने की कीमत पर बिक रही है। जहां एक बिस्वे की कीमत पच्चीस हजार रुपए प्रति वर्ग फीट तक है। यदि आप नहीं जानते तो हम आपको बता दें कि बिस्वा अवध क्षेत्र की लोकप्रिय भूमि मापने की इकाई है, जो तेरह सौ साठ वर्ग फीट के बराबर होती है। वापस जमीन की कीमत पर आते हैं। यहाँ के स्थानीय भूमि विक्रेता बताते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक ram mandir फैसले के पहले ayodhya में जमीन की कीमतें आज के मुकाबले पंद्रह बीस परसेंट से ज्यादा नहीं थे। जाहिर है ayodhya शहर का ये तेज विकास यहाँ के पर्यटन और आतिथ्य उद्योग के आकर्षण की वजह से है, जिसने यूपी के लोगों के साथ साथ निवेशकों को भी अपनी ओर खींचा है। यही कारण है कि आने वाले समय में मैरियट इंटरनेशनल, रेडिसन और विंडहम होटल जैसी चेन भी ayodhya में चार और पांच स्टार होटल स्थापित कर रही हैं। यहां तक कि ताज होटल्स और विवांता जैसे प्रतिष्ठित ब्रांडों के मालिक बनने वाली the Indian hotels company limited भी ayodhya में अपने पैर जमा रही है। इतना ही नहीं, मुंबई स्थित रियल एस्टेट डेवलपर यानी the house of Abhinandan Lodha H O A B L भी ayodhya में ram mandir से मात्र पंद्रह मिनट की दूरी पर पच्चीस एकड़ प्लॉटेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, जिस पर दो हज़ार चौबीस में काम शुरू हो जाएगा। इसी तरह देश भर के रियल एस्टेट डेवलपर ayodhya में अपना जमघट लगा रहे हैं। साथ ही ayodhya और इसके आसपास के क्षेत्र में बहुत सारी टाउनशिप्स को भी विकसित किया जा रहा है, जिसके लिए जमीन को मंजूरी देने की प्रक्रिया पहले ही शुरू हो चुकी है। ayodhya के पास चौदह कोसी परिक्रमा, रिंग रोड और लखनऊ गोरखपुर हाईवे के पास तकरीबन अस्सी एकड़ जमीन में ayodhya विकास प्राधिकरण खुद आवासीय योजनाएं लाने जा रही है। इसी तरह वरिष्ठ नागरिकों की रुचि को पूरा करने के लिए तीन हजार करोड़ रुपए के बजट से उत्तर प्रदेश आवास विभाग ने बारह सौ एकड़ की नव ayodhya टाउनशिप परियोजना का शुभारंभ किया है।
और ये सब केवल इसलिए है क्योंकि निवेशकों और डेवलपर्स का ऐसा मानना है कि आने वाले समय में न केवल ayodhya में विजिटर्स का आगमन बढ़ेगा, बल्कि ayodhya में अपना दूसरा घर स्थापित करने वाले सेवानिवृत्त और एनआरआईज की भी संख्या तेजी से बढ़ेगी। ये ठीक वैसा ही होगा जैसा हम हरिद्वार, ऋषिकेश, पुरी, मदुरई और रामेश्वरम जैसे देश के दूसरे पवित्र शहरों में देखते हैं। लेकिन अगर ayodhya में पर्यटन और निवासियों की संख्या तेजी के साथ बढ़ेगी तो जाहिर है कि वहां एफएमसीजी यानी फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स यानी रोजमर्रा के काम में आने वाली चीजों की मांगे भी बढ़ेंगी। यही कारण है कि अब एफएमसीजी सामान बनाने वाली कंपनियां भी नोएडा, आगरा, मेरठ के बजाय ayodhya में जमीन तलाश रही हैं। भारत की सबसे बड़ी mineral water company Bisleri international ayodhya में अपना प्लांट स्थापित कर रही है। इसी तरह प्रमुख फूड सर्विसेज कंपनियां भी ayodhya में अपनी फूड चेन्स स्थापित करने जा रही हैं। मगर ayodhya में हो रहा ये विकास तो बस एक शुरुआत है। दोस्तों, ayodhya को विकसित करने के लिए बनाई गई 10 साल की योजना के मुताबिक 2031 तक ayodhya को एक मैसिव मेकओवर मिलने जा रहा है, जिसके लिए इस बीच पचासी हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाना है। ayodhya के इस मैसिव विकास विजन में 875 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में ayodhya विकास प्राधिकरण द्वारा बुनियादी ढांचा और पर्यटन का विकास किया जाना है, जिसमें 31.5 स्क्वायर किलोमीटर का कोर ayodhya शहर और 133 स्क्वायर किलोमीटर का मास्टर प्लान सिटी एरिया भी शामिल है, जहां सभी आधुनिक सुविधाओं से युक्त ayodhya को एक विश्व स्तरीय शहर के रूप में विकसित किया जाएगा। वहीं इन सब के बीच इस बात का भी खास ध्यान रखा जाएगा कि बड़े पैमाने पर पर्यटकों की आमद से ayodhya के निवासी या यहाँ के पर्यावरण को कोई नुकसान न हो। ayodhya के इस पूरे बुनियादी ढांचागत विकास को 8 ब्रॉड थीम्स में वर्गीकृत किया गया है। ये थीम्स हैं aesthetic ayodhya, clean ayodhya, efficient ayodhya, accessible ayodhya, experimental ayodhya, modern ayodhya, cultural ayodhya और हेल्दी ayodhya। अब ऐसे में ये जाहिर है कि ayodhya में नौकरी के अवसर और व्यापार की संभावनाएं दोनों ही दिन दूनी रात चौगुनी गति से बढ़ने वाली हैं। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक ayodhya से होने वाला एक्सपोर्ट बीते एक साल में ही 130% बढ़ चुका है। यहां तक कि अगर हम ayodhya की बढ़ती समृद्धि की तुलना यहां के बैंकों में जमा धनराशि से करें तो हम पाएंगे कि पिछले 5 सालों में ayodhya के रहवासियों का बैंक बैलेंस तेजी से बढ़कर लगभग दोगुना हो गया है, जिसके आने वाले समय में और भी तेजी से बढ़ने की उम्मीद है, क्योंकि जिस गति से ayodhya में निर्माण, विनिर्माण, पर्यटन, सेवा आदि जैसे क्षेत्रों में नौकरी के अवसर बढ़ रहे हैं, उन्हें देखकर ये समझना मुश्किल नहीं है कि आने वाले समय में ayodhya भारत का एक धार्मिक या आध्यात्मिक केंद्र ही नहीं बल्कि आर्थिक पावर हाउस भी बनने जा रहा है। इसी उम्मीद के साथ हम अपनी इस चर्चा को यही समाप्त करते हैं। ayodhya को लेकर आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही इस टॉपिक के UPSC मेंस से प्रासंगिकता को देखते हुए हम आपके लिए एक सवाल भी छोड़कर जा रहे हैं, जिसका आप कमेंट सेक्शन में आंसर दे सकते हैं। आपका सवाल है, ayodhya ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक घटनाओं का साक्षी रहा है, चर्चा कीजिए। हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.